अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? Welcome to the Base Academy. बच्चों, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं चैप्टर नंबर 20 से बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक Laser. Laser जो है बेसिकली ये थोड़ा लेंथी टॉपिक है, तो हमने इसको दो हिस्सों में डिवाइड किया है। पहले लेक्चर में हम Laser से रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज को समझने की कोशिश करेंगे। अगर वो चीज़ें आपको समझ आ गई तो Laser तो फिर कुछ भी नहीं है, Laser आपको खुद ब खुद ही समझ आ जाएगा। तो Laser का एक्शन पढ़ने से पहले Laser से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज को समझना बहुत ही ज़रूरी है। तो ये Laser का लेक्चर नंबर 1 है। बच्चों, Laser की अगर हम एब्रीवेशन करें तो ये बनता है light amplification by stimulated emission of radiation. अब ये बहुत मुश्किल फ्रेज है, इसको ज़रा आसान करके समझते हैं। इसमें दो चीज़ें हैं जिनके ऊपर हमने फोकस करना है। अगर हमें वो समझ आ गई तो पूरा Laser हमें समझ आ जाएगा इंशाल्लाह। इसमें दो चीज़ें कौन सी हैं? Light amplification, light amplification क्या होती है इसको समझेंगे, और Stimulated Emission क्या होता है इसको समझेंगे। तो Stimulated Emission की तरफ जाने से पहले हम स्टार्ट करते हैं एब्जॉर्प्शन से। बच्चों, ये हमारे पास एक एटम है, आपको नजर आ रहा है। इस एटम में ये इलेक्ट्रॉन अपने किसी लोअर energy लेवल में है। अगर इस इलेक्ट्रॉन के ऊपर आप एक फोटोन शाइन करेंगे या इसको एनर्जी देंगे तो उस एनर्जी को एब्जॉर्ब करके, वो एनर्जी इतनी होनी चाहिए कि इन दो एनर्जी स्टेट के डिफरेंस के बराबर हो। तो वो जब एनर्जी आप इसको देंगे, इस एनर्जी को एब्जॉर्ब करके ये चला जाएगा हायर energy लेवल में। ठीक है बच्चों, किसी भी एटम में जब कोई इलेक्ट्रॉन अपने ग्राउंड लेवल को या ग्राउंड स्टेट को छोड़कर हायर एनर्जी स्टेट में चला जाता है तो उस हायर एनर्जी स्टेट को हम एक्साइटेड स्टेट कहते हैं। तो हम कहते हैं कि वो एटम एक्साइटेड हो गया है। यानी कि जब हम ये कहते हैं ना कि एटम इज एक्साइटेड, तो एटम के एक्साइट होने से क्या मुराद है? एटम के एक्साइट होने से मुराद है कि उस एटम में कोई भी इलेक्ट्रॉन एनर्जी एब्जॉर्ब करके अपने ग्राउंड लेवल से कहां चला गया है, हायर energy लेवल में चला गया है। तो बच्चों, इसको, अ, थोड़ा समझने के लिए हमने यहाँ पर एक एनालॉजी ली है कि फ़र्ज़ करें ये जो स्टेट है, ये जो energy लेवल है, ये ग्राउंड energy लेवल या ग्राउंड एनर्जी स्टेट है, और इससे ऊपर ये जो हायर energy लेवल है ये एक्साइटेड स्टेट है। अब यहाँ पर हमारे पास कोई एटम है जो कि अपने ग्राउंड लेवल में है, ठीक है। जब ये एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा तो क्या होगा, एटम जो है वो एनर्जी एब्जॉर्ब करके किस तरह से एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा। लेट सपोज कि हम इसके ऊपर एक फोटोन शाइन करते हैं, इस फोटोन को एब्जॉर्ब करके ये चला जाता है अपने हायर energy लेवल में। हम कहते हैं कि एटम एक्साइट हो गया। बच्चों, अब क्या असल में एटम यहां पड़ा था और इतनी हाइट पर वो ऊपर की तरफ चला गया? नहीं, असल में तो ऐसा नहीं हो रहा ना, असल में तो एटम वहीं पड़ा है जहां वो है।
असल में क्या हुआ है? असल में तो ये हुआ है कि उस एटम में किसी इलेक्ट्रॉन की जो एनर्जी है वो इंक्रीज हो गई है, वो पहले से ज़्यादा एनर्जी अब उसके पास है, ठीक है। लेकिन इसको हम यहाँ पर समझने के लिए हमने ये जो, ये जो हम एनालॉजी यूज़ करते हैं ये जस्ट समझने के लिए होती है कि एटम ग्राउंड लेवल में है, ठीक है, तो इसका मतलब है एनर्जी कम है उसके पास। अगर वो एक्साइटेड स्टेट पे चला गया, किसी हायर एनर्जी लेवल में चला गया, तो इसका मतलब है कि अब उसके पास ज़ायद एनर्जी है, एक्स्ट्रा एनर्जी है, जिसकी वजह से वो एटम जो है वो एक्साइट हो गया। बच्चों वैसे तो एक ऑर्बिट के अंदर ही बहुत सारे एनर्जी लेवल्स हो सकते हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ पर हम मज़ीद डिटेल में नहीं जाएंगे कि एक ही ऑर्बिट में कितने एनर्जी लेवल होते हैं या एक से ज़्यादा एनर्जी लेवल क्यों होते हैं, उनका क्या मतलब है, क्योंकि यहाँ पर एफएससी लेवल का लेक्चर हम डिस्कस कर रहे हैं, तो हम सिर्फ यही समझेंगे कि ये जो ऑर्बिट है ये किसी भी इलेक्ट्रॉन का ग्राउंड लेवल है, ठीक है, यहाँ से वो एनर्जी एब्जॉर्ब करके अगले ऑर्बिट में चला जाता है, तो वो जो ऑर्बिट है उसके लिए, उसके लिए वो क्या है, वो उसके लिए एक्साइटेड लेवल है या एक्साइटेड स्टेट है। तो बच्चों इसे कहते हैं एब्जॉर्प्शन। एब्जॉर्प्शन में क्या होता है कि एटम ने ग्राउंड लेवल से ट्रांजिशन की और कहां चला गया, हायर एनर्जी लेवल, और कैसे गया, उसने एनर्जी एब्जॉर्ब की। क्लियर हो गया। और असल में क्या हुआ है, असल में उस एटम के अंदर एक इलेक्ट्रॉन ने ट्रांजिशन की है ग्राउंड लेवल से हायर एनर्जी लेवल में, ठीक है। तो ये तो हो गई एब्जॉर्प्शन, लेकिन हम समझना चाहते हैं इमिशन। तो इमिशन हमारे पास दो तरह के होते हैं बच्चों। एक हमारे पास होता है spontaneous emission, spontaneous emission. बच्चों ये स्पॉन्टेनियस एमिशन क्या होता है ज़रा इसको समझते हैं, फिर दोबारा से हम लेवल्स बना लेते हैं। ये हमारा ग्राउंड लेवल है और ये हमारा एक्साइटेड स्टेट है या हायर एनर्जी लेवल है, ठीक है। यहाँ पे अब फ़र्ज़ करें कि एक एटम हमारा ग्राउंड लेवल में था, उसने एनर्जी एब्जॉर्ब की और वो चला गया हायर एनर्जी लेवल में। अब वो हायर एनर्जी लेवल में पड़ा है, या आप यूं कह लें कि वो एक्साइटेड स्टेट में है। बच्चों ये जो एक्साइटेड स्टेट्स होती हैं ना, ये बहुत ही अनस्टेबल होती हैं, यानी कि एटम ज़्यादा देर तक एक्साइटेड स्टेट में नहीं रहता। आमतौर पर जो हमारे पास नॉर्मल एक्साइटेड स्टेट्स होती हैं उसका जो लाइफ टाइम है वो बहुत ही कम है, ten raise to the power minus eight second. यानी कि कोई भी एटम जब अपने हायर एनर्जी लेवल में चला जाता है या एक्साइटेड स्टेट में चला जाता है तो उस स्टेट में रहने का टाइम सिर्फ ten raise to the power minus eight nano second के करीब करीब, यानी कि इतना कम टाइम होता है। तो उसके बाद क्या होता है, एटम डी एक्साइट होता है, यानी कि वो अपने ग्राउंड लेवल की तरफ डिके कर जाता है, अपने ग्राउंड लेवल की तरफ वापस आ जाता है, डिके कर जाता है, और जो एनर्जी उसने एब्जॉर्ब की होती है उस एनर्जी को वो एमिट कर देता है, खारिज कर देता है। बच्चों अब इसमें कोई एक्सटर्नल फैक्टर इन्वॉल्व नहीं है, हमने इसको स्टिम्युलेट नहीं किया इस एटम को, हमने इसको उकसाया नहीं, हमने कोई एक्सटर्नल इफेक्ट, कोई एक्सटर्नल जो है इस पर प्रेशर नहीं डाला, ठीक है। इसने खुद, स्पॉन्टेनियस का मतलब ये होता है कि खुद ब खुद, वो खुद ब खुद ही इतने टाइम के बाद वापस आएगा, लाजमी आएगा, और वो वापस आ गया। इसे कहते हैं Spontaneous Emission, ठीक है। लेकिन जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, जिसमें हम इंटरेस्टेड हैं, वो है Stimulated Emission. बच्चों ये Stimulated Emission क्या होता है? अ, उसी तरह से यहाँ पर हम अपने एनर्जी लेवल्स बना लेते हैं। ये हमारा ग्राउंड लेवल है और ये हमारी एक्साइटेड स्टेट है। यहाँ पर एक्साइटेड स्टेट में हमारे पास एक एटम पड़ा हुआ है। बच्चों हम क्या करते हैं, ten raise to the power minus eight second, यानी कि इस एटम के खुद ब खुद डिके करने से पहले, इसके खुद ब खुद नीचे जाने से पहले हम यहाँ पर एक और फोटॉन भेज देते हैं और ये फोटॉन यूं स्ट्रेट लाइन में, स्ट्रेट डायरेक्शन में जा रहा है, ठीक है। अब ये फोटॉन इसे, इस एटम को क्या करेगा, इसको स्टिम्युलेट करेगा, इसको उकसाएगा। इसके स्टिम्युलेट करने पर अब देखिए, अब यहां पर एक्सटर्नल फैक्टर्स इन्वॉल्व हो गए। यहां पर Spontaneous Emission में कोई एक्सटर्नल फैक्टर्स इन्वॉल्व नहीं थे, लेकिन यहां पर अब एक्सटर्नल फैक्टर्स इन्वॉल्व हो गए। ये फोटॉन इसको स्टिम्युलेट करेगा और ये एटम जो है ये डिके करेगा। जब ये डिके करेगा अपनी ग्राउंड स्टेट की तरफ तो ये भी फोटॉन इमिट करेगा। अब एक फोटॉन ये जो जिसने इसको स्टिम्युलेट किया और एक फोटॉन जो इसने इमिट किया, ये दोनों मिलकर एक यूनिडायरेक्शनल बीम, ऐसी बीम जिसकी इंटेंसिटी अब ज़्यादा हो जाएगी, जो पहले से इंटेंस हो जाएगी, ये यूनिडायरेक्शनल इंटेंस बीम जो है ये मिलकर Laser बनाएगी। इसका मतलब है कि Stimulated Emission में हम एक्सटर्नल फैक्टर के ज़रिए एमिशन करवाते हैं, उसमें जो है एक्सटर्नल फैक्टर लाइक फोटॉन जो है उसको क्या करता है, स्टिम्युलेट करता है। तो ये फ़र्क है Spontaneous Emission में और Stimulated Emission में। तो एक तो बात हमें यहाँ पर समझ आ गई कि Stimulated Emission क्या होता है, ठीक है। दूसरा क्या है, light amplification. बच्चों light amplification का मतलब है कि लाइट की इंटेंसिटी को बढ़ाना। अगर उस बीम के अंदर, मैं एग्जांपल ले रहा हूं, अगर उस लाइट बीम के अंदर पहले पांच फोटॉन हैं तो आप पांच की बजाय पांच सौ कर दें, नतीजा क्या होगा, बीम की इंटेंसिटी बढ़ जाएगी। इसे कहते हैं एम्प्लीफिकेशन। तो हमें क्या करना है, Laser बनाने के लिए एक तो Stimulated Emission करवाना है और दूसरा इसके जरिए क्या होगा, इसके जरिए लाइट एम्पलीफाई हो जाएगी। लेकिन ये Stimulated Emission करवाना बज़ाहिर हमें जो नजर आ रहा है इतना आसान नहीं है, ठीक है। Stimulated Emission से पहले हमें जो चीज अचीव करनी होती है, जिसे हम Laser का प्रिंसिपल भी कहते हैं, वो है population inversion. जी, तो अभी हमने डिस्कस कर लिया है कि spontaneous emission क्या होता है और Stimulated Emission क्या होता है। अभी हम चलेंगे population inversion की तरफ, जिसको हम Laser का प्रिंसिपल भी बोलते हैं। Population inversion बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और हमारा जो Laser है बेसिकली वो population inversion के ऊपर ही बेस कर रहा होता है। ये population inversion का कॉन्सेप्ट क्या है, देखें, अगर तो हमारा जो ग्राउंड स्टेट है, नॉर्मली ये होता है कि ग्राउंड स्टेट में एटम्स की जो तादाद है वो ज़्यादा होती है एक्साइटेड स्टेट के मुकाबले में, क्योंकि एक्साइटेड स्टेट्स जो होती हैं ये स्टेबल नहीं होती, ठीक है। जो ही एटम यहाँ पहुँचते हैं तो वो फ़ौरन ही डिके करके अपनी ग्राउंड स्टेट में वापस आ जाते हैं, ठीक है। लेकिन अगर ऐसा हो कि हम एटम्स को एक्साइट करें और एटम्स की जो तादाद है वो एक्साइटेड स्टेट में ज़्यादा हो जाए ग्राउंड स्टेट के मुकाबले में, तो इसे कहेंगे population inversion, और यही Laser का बेसिक प्रिंसिपल है। लेकिन population inversion achieve करना बहुत मुश्किल है। वजह क्या है? हमारी जो एक्साइटेड स्टेट है इसका लाइफ टाइम बहुत शॉर्ट है, यानी कि हमने पीछे बात की थी ten raise to the power minus eight second, यानी कि अगर आप किसी तरीके से इन एटम्स को एक्साइट करके यहाँ पर ले जाते हैं एक्साइटेड स्टेट में, तो एक्साइटेड स्टेट <clears throat> में ये बहुत थोड़ा टाइम रहेंगे और स्पॉन्टेनियसली फौरन ही डिके कर जाएंगे ग्राउंड स्टेट में। सो, आप कभी भी Stimulated Emission नहीं करवा सकेंगे, क्योंकि Laser में हमने क्या करना होता है, हमने लाइट को एम्पलीफाई तो करना होता है, यानी कि हमने, अ, बहुत इंटेंस बीम बनानी होती है, ठीक है, लाइट की या Laser की, और उसके लिए हमें Stimulated Emission करवाना होता है। अब यहाँ पर तो स्टिम्युलेटेड का ऑप्शन ही नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर तो स्टिम्युलेटेड की बजाय spontaneous emission ही होता रहेगा, क्योंकि एक्साइटेड स्टेट का टाइम पीरियड, उसका लाइफ टाइम बहुत थोड़ा है। जो ही हमारे एटम्स पंप होकर वहां पहुंचेंगे वो फौरन ही डी एक्साइट होना शुरू हो जाएंगे स्पॉन्टेनियसली, ठीक है। तो आप कभी भी एक इंटेंस बीम नहीं बना सकेंगे, ठीक है। तो फिर हमें क्या करना होगा, population inversion achieve करने के लिए हमें क्या करना होगा, हमें एक ऐसी स्टेट की ज़रूरत है जहां से एटम स्पॉन्टेनियसली डिके ना करें, ठीक है। तो ऐसी स्टेट को हम कहते हैं metastable state. Metastable state ये भी एक एक्साइटेड स्टेट ही होती है, लेकिन ये ऐसी एक्साइटेड स्टेट होती है जिसका life time ten raise to the power minus three second होता है, जो कि ten raise to the power minus eight के मुकाबले में बहुत ज़्यादा है। यानी कि मेटास्टेबल स्टेट ऐसी एक्साइटेड स्टेट होती है जिसका लाइफ टाइम जो नॉर्मल एक्साइटेड स्टेट्स हैं उनके मुकाबले में बहुत ज़्यादा होता है। और जब एक दफ़ा कोई एटम मेटास्टेबल स्टेट में आ जाता है, let suppose कि ये मेरे पास ई नॉट जो है ये ग्राउंड स्टेट है और यहाँ पर ये मेरे पास ई टू जो है ये एक्साइटेड स्टेट है, नॉर्मल एक्साइटेड स्टेट, और यहाँ पर मैं एक और स्टेट बना लेता हूँ ई वन जो कि मेटास्टेबल स्टेट है। अब ये जो मेटास्टेबल स्टेट है ये हर एटम के अंदर नहीं पाई जाती, बल्कि हमारे पास कुछ सर्टेन एलिमेंट्स होते हैं, उनको कहते हैं एक्टिव मीडियम। एक्टिव मीडियम हमारे पास सर्टेन कुछ खास एलिमेंट्स होते हैं जिनके अंदर ये मेटास्टेबल स्टेट, जिनके एटम्स के अंदर ये मेटास्टेबल स्टेट पाई जाती है। अब होता क्या है कि हम अपने एटम्स को जो कि ग्राउंड स्टेट में होते हैं उनको हम एक्साइट करते हैं और एक्साइट करके उनको पहुंचा देते हैं हम एक्साइटेड स्टेट में, नॉर्मल एक्साइटेड स्टेट में। नॉर्मल एक्साइटेड स्टेट से ये एटम्स ग्राउंड स्टेट में, यानी कि यहाँ पर हम वो मीडियम या वो एलिमेंट सेलेक्ट करते हैं जिसमें एटम्स की जो प्रोबेबिलिटी है एक्साइटेड स्टेट से ग्राउंड स्टेट में जाने की प्रोबेबिलिटी या चांस कम हो और एक्साइटेड स्टेट से मेटास्टेबल स्टेट में जाने का चांस ज़्यादा हो। ऐसे एक्टिव मीडियम हम सेलेक्ट करेंगे। तो जब एक दफ़ा हमने अपने एटम्स को ग्राउंड स्टेट से पंप करके एक्साइट करके नॉर्मल एक्साइटेड स्टेट में पहुंचा दिया, तो यहाँ से अब ये spontaneous emission नहीं करेंगे बल्कि ये डिके कर जाएंगे। कहाँ चले जाएंगे? ये चले जाएंगे मेटास्टेबल स्टेट में। अब मेटास्टेबल स्टेट में ये स्पॉन्टेनियसली ग्राउंड स्टेट में डिके नहीं करते। तो हम कह सकते हैं कि जो मेटास्टेबल स्टेट है ये एक तरह का ट्रैप है एटम्स के लिए और हमें ऐसे ही ट्रैप की ज़रूरत है। तो जब चूंकि हम population inversion अचीव करना चाहते हैं ना, हम चाहते हैं कि हमारी जो एक्साइटेड स्टेट है उसमें एटम्स की तादाद ज़्यादा हो। तो यहाँ पर जो नॉर्मल एक्साइटेड स्टेट थी वहाँ पर हम ऐसा नहीं कर पा रहे थे, क्योंकि नॉर्मल एक्साइटेड स्टेट में spontaneous emission हो जाता है फ़ौरन ही, और एटम बजाय वहाँ टिकने के फ़ौरन ही वो वापस अपनी ग्राउंड स्टेट में आ जाते हैं, सिर्फ ten raise to the power minus eight second रुकते हैं। तो हमें ऐसी एक्साइटेड स्टेट चाहिए थी जहाँ पर ये स्टे करें, जहाँ पर ये ट्रैप हो जाएं और हम इन्हें अपनी मर्जी से, मतलब एक दफ़ा जब population inversion अचीव हो जाएगी तो फिर हम एक्सटर्नल फैक्टर इन्वॉल्व करके अपनी मर्जी से इनको डी एक्साइट कराएं, इनको ग्राउंड स्टेट में वापस लेकर आएं, जिसे हम कहते हैं Stimulated Emission। ठीक हो गया। तो Stimulated Emission के लिए population inversion ज़रूरी था, जो हमने किस तरह से अचीव की, हमने मेटास्टेबल स्टेट ढूंढी और मेटास्टेबल स्टेट ढूंढ के हमने वो वाला मीडियम सेलेक्ट किया। उस मीडियम में हमने अपने एटम्स को ग्राउंड स्टेट से नॉर्मल एक्साइटेड स्टेट में पहुंचाया। अब ये नॉर्मल एक्साइटेड स्टेट से बजाय ग्राउंड स्टेट में आने के spontaneous emission नहीं करेंगे बल्कि डिके कर जाएंगे किसमें, मेटास्टेबल स्टेट में। और एक दफ़ा जब ये मेटास्टेबल स्टेट में चले गए वहाँ पर ये कुछ देर के लिए, कुछ देर के लिए स्टेबल हो जाएंगे या ट्रैप हो जाएंगे।
अब हम क्या करेंगे, मेटास्टेबल स्टेट में जो स्पॉन्टेनियस एमिशन होता है ग्राउंड स्टेट की तरफ वो बहुत रेयर होता है, ठीक है। तो इसलिए अब हमारे पास इतना टाइम होगा कि हम इनको स्टिम्युलेट कर सकें। तो अब हम क्या करेंगे, हम यहाँ से फोटॉन शाइन करेंगे। अब ये फोटॉन इन एटम्स को क्या करेगा, स्टिम्युलेट करेगा और ये सारे एटम्स जो हैं नॉर्मल अपनी जो उनकी जो ग्राउंड स्टेट है उसकी तरफ आएंगे। जब ये वापस आएंगे तो हर एटम से हमें एक फोटॉन मिलेगा और ये सारे फोटॉन जो हैं ये मिलकर एक यूनिडायरेक्शनल और हाई इंटेंसिटी वाली बीम बनाएंगे जिसको हम लेज़र बोलते हैं, ठीक है। तो ये है जी population inversion का कॉन्सेप्ट। तो ये कुछ टर्म्स थी, अ, रिलेटेड टू लेज़र जिनको समझना बहुत ज़रूरी था, ठीक है। एब्जॉर्प्शन क्या होती है, spontaneous emission क्या होता है, stimulated emission क्या होता है, ठीक है, population inversion क्या होती है और मेटास्टेबल स्टेट क्या होती है। तो इंशाल्लाह जो हमारा इस लेज़र का नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें हम लेज़र का कंस्ट्रक्शन और लेज़र का ऑपरेशन पढ़ेंगे। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।